के दोस्तों इस वीडियो में करें टेखनी ये शियर किया है तो इस वीडियो पार देखतेolds देखतेों तो चलिये दोस्तों आगे पढ़ते हैं है अई याई्ट मैं हो शोमाली स्वागत रापका मिंस्टरी मिन चाहें पर सबस्पन पेहले सबस्क्राइब की है मिस्ट अनियों चायंक को और बेल आइकन को तभाईए लेटिस्ट रेगोंची आपडिस सबसे पहले दिखने के लिए दोस्तों सबसे पहले रियल्मी ने लॉंस कर दिया रियल्मी एक्स्ट्रो स्मार्टफोन इंडियन मार्किर में तो आएए स्पेक्स जान लेते हैं फोन स्पोर 6.4 इंचेश, फूल एज़ी प्लास, सूपर अमोलेट डिस्प्लेट और वटर रप स्टाइल नौज साथ में स्पेक्ट रिशो 19.5 इस्टुनान और डिसलिशन 2340 मॉल्टिबल 10000 पिक्स और स्क्रें तो बोडी रिशो 91.5 परसें और कलर अप्शन से पल ब्लू, पल वाइट और पल ग्रीन कलर फोन पावर्ड बाई Qualcomm Snapdragon का 730 चिपसेट जिसमें 8 नानोमीटर प्रोसेस टेक्नोलोजी यूज़ किया गया क्लॉक स्पिर अप्टो 2.2 गीगर्स और ग्राफिक्स अद्रीन 618 और राम 4GV, 6GV और 8GV और इंटल लेंस स्टोरेज 64GV, 128GV OS Color OS 6.1 Realme Edition जो Android 9 Pie पर बेस्ट है और इस में बैटरी 4000 इमेज जो सपोर्ट 30W वोग 4.0 फ्लास चार्ज टेक्नोलोजी और फ्रांट में 32MP सेल्फी कामरा, अपेचर F2.0 लेंस और सिक्विर्टी के लिए इन डिस्पेश फिंगर्पिन सेंसर मौजूत है और लगबग सभी सेंसर मिलते हैं कनेक्टिविटी ओप्शन में dual SIM slots, WiFi, Bluetooth version 5, NFC, USB Type-C और 3.5 mm headphone jack फीचर्ज शामील है तो फाइनली प्राइस, Realme X2 4GB प्लास 64GB वरें के लिए 16,999, 6GB प्लास 128GB वरें का 18,999 और टॉप 8GB प्लास 128GB वरें के लिए 19,999 और से स्टार्सों ने जा रहे 20 December से वाय फ्लिपकार्ट और रिल्मी ऑनलाइन स्टोर पर और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अपना वी तक मिस्टेनिकर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले और रिल्मी बर्स एर ट्रूली वैलेस एर बर्स ओफिशल है और दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बताया रिल्मी बर्स एर में 12 नैनोमेटर का बैस पोस ड्राइवर, मल्टी लेयर कंपोसित डाइग्रम and calling के लिए environment noise cancellation support के साथ आता है and company ने low latency के साथ एक dedicated gaming mode add किया है रिल्मी बर्स एर सपोर्ट करता है wireless charging जो किसी भी QI compatible charger से यूज़ कर सकते है और इसमें USB taxi भी शामिल है रिल्मी का दावा है रिल्मी बर्स एर 17 घंटे का music playback दे पाएगा इसके अलावा रिल्मी बर्स एर आता है auto connection support, ये near detection, two microphones, google assistant indication and touch controls और हाँ Bluetooth version 5 technology supportable तो price and color जान लेते हैं रिल्मी बर्स एर three color variants में मिलेगा black, yellow and white और price इसका 3999 और next cell है 23rd December को via realme.com and flip card पर और हाँ दोस्तों, realme ने realme पैसा financial services platform launched किया है इंडिया में realme पैसा का एक android app भी free credit report, screen insurance और personal loans जैसे features के साथ पेश किया गया है तो दोस्तों, और भी updates के लिए miss channel चाहें के साथ बने रही है आगे, Telecom Regulatory Authority of India, three ने revised mobile number portability यारी MNP rules को लागू कर दिया है अब से नए MNP rules में users को केवल दो दिनों में एक नए telecom operators को port करने में enable करेंगी porting के लिए overall time पिछले 96 घंटों से घटा कर 48 घंटे कर दिया गया है और जो अपने port out request को cancel करना चाहते हैं, वो document submission के 24 घंटों के अंदर ऐसा कर सकते हैं इससे कई users को सुविधा होगा कम समय में other operators में port करने में आगे बढ़ते वे, वीवो ने वीवो X30 और वीवो X30 प्रो 5G स्मार्टफोन को launch कर दिया चाहिना में नए वीवो फोन, 50mm portrait lens, Xynos 980 चिप से एक होल पंच डिस्प्ले और इंटिकेड़ेड 5G modem के साथ आते हैं वीवो X30 5G और वीवो X30 Pro 5G सपोर्ट करता है multi turbo 2.5 फीजर जो की download speed सबसे तेज है यह ensure करने के लिए Wi-Fi speed के आधार पर automatically switch करता है 4G से 5G वीवो X30 5G और वीवो X30 Pro 5G दोनो sport 6.44 इंजल, Full HD+, Super AMOLED डिस्प्ले और इसलेशन 2400 मॉल्टिवेल 1080 pixels और दोनों phone powered by Octagore Exynos 980 chipset और यह Samsung का पहला प्रोसेसर है जो integrated 5G modem के साथ और वीवो के साथ को develop किया गया RAM 8GV, internal storage 128GV और 256GV वो इस फंटे जो स्टेंट जो आनन आन पाइपर बेस्ट है यही पर बात करते हैं बैटरी की, बैटरी 4350 mAh, साथ में 33W flash charge support via USB Type-C Camera के लिए वीवो X30 5G triple rear camera setup के साथ आया 64MP, 8MP, 32MP जबकि X30 Pro 5G sports quad rear camera setup 64MP, 8MP, 32MP, 13MP periscope lens selfies के लिए दोनों में 32MP का selfie camera aperture f2.45 और हाँ phone support in-display fingerprint sensor and face unlock तो प्राइस के और बढ़ते हैं, वीवो X30 5G का स्टार्टिंग प्राइस इंडियन मनी में अप्रोक्स 33,400 और वीवो X30 Pro 5G का स्टार्टिंग प्राइस इंडियन मनी में अप्रोक्स 40,500 तो दोस्तों जब launch होगा इंडिया में मैं आपको जरूर से इसके बारे में शेयर कर दूँगी और दोस्तों अगर topic आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज एक like कर दीजिएगा next, Samsung ने 144MP image sensor के लिए 40nm of infrared technology को unveil किया IEDM 2019 seminar में Samsung के researchers के आधर पर 40nm of infrared technology 144MP sensor में power consumption में 42% reduction allowed करेगा जबकि capturing images 10APS पर और 30-120APS यानी recording video में 12MP का readout लेने के लिए energy saving 37% तक हो सकता है तो देखते हैं आगे और क्या updates मलता है और last में Xiaomi ने अपने portable fruits and vegetable purifier को unveil किया चाइना में जिसे Xiaomi के U-PIN website पर crowdfund किया जा रहा है ये उन useful features के साथ आता है जो उन logo के लिए aimed है जो अपने health और food quality के बारे में conscious है official loads के अनुसार नया Xiaomi Purifier High Energy Ion Purification Technology का use करता है और इसमें battery 4400 image and support करता है wireless charging और IPX7 waterproof rating भी है ये full wide body में आता है और एक circle LED indicator side में है और फ्राइस इसका इंडियन बनी में अप्रॉक्स 2000 और दोस्तो ऐसे ये updates जानने के लिए मिस चैनल के साथ बने रही है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही thank you guys अब सब को वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को like करें, नीचे comment भी करें ताकि मैं आप सब के लिए और भी बैतनी वीडियो बना सबूँ चैनल को subscribe करें और दोस्तों के साथ share करना ना भूले मैं शुमाली में तो आप से अगले वीडियो में तब तक लिए खुश रहिए, जाए हिन्दु